हेलो ऑल, वेलकम है आप सबका। आज हम बात करेंगे VERBAL COMMUNICATION के बारे में। VERBAL COMMUNICATION क्या होता है? तो सबसे पहले अगर हम बात करें VERBAL COMMUNICATION के को कैसे हम समझ सकते हैं। जब भी हम किसी से कुछ बात करते हैं, वर्ड्स का यूज करके हम किसी से अपनी कोई इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं या पूछते हैं, तो ये सब हमारा VERBAL COMMUNICATION में आता है। किसी भी तरह के जो वर्ड्स यूज करते हैं किसी भी लैंग्वेज में, हिंदी में हम कहें तो शब्दों का जब हम इस्तेमाल करते हैं कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए, तो उसको हम VERBAL COMMUNICATION बोलते हैं। ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा जो लोग हैं वो इसी मेथड का यूज़ करते हैं बात करने में, और अगर हम शब्दों का इस्तेमाल सही नहीं करें तो कई बार मिस इन्फॉर्मेशन भी हो जाता है, मिस कम्युनिकेशन भी हो जाता है। तो इसको हम बहुत ध्यान से हमें यूज़ करना चाहिए। इसके अलावा अगर हम बात करें टाइप्स की, VERBAL COMMUNICATION की टाइप्स की, तो सबसे जो कॉमन होता है इसमें एक ऑरल या स्पोकन कम्युनिकेशन होता है, जिसमें हम बोलकर अपनी बात को समझाते हैं, शब्दों का यूज करते हैं। जैसे जो फेस टू फेस कम्युनिकेशन हो गया, जिसमें दो लोग आपस में सामने बैठ के बात कर रहे हैं, ये किसी तरह की कोई मीटिंग भी हो सकती है, इंटरव्यू भी हो सकता है, अलग अलग एग्जाम्पल हो सकते हैं हमारे डे टू डे लाइफ में। तो हमारे एक हो गया फेस टू फेस आपका कम्युनिकेशन। दूसरा एग्जाम्पल हो सकता है टेलीफोनिक कन्वर्सेशन, कि हम टेलीफोन पे जब किसी से बात करते हैं तो ये आपकी जो ये इसमें भी हम शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। तो ये कम्युनिकेशन आपका जो है हो सकता है फॉर्मल हो, आप किसी अपने ऑर्गेनाइजेशन में किसी एम्प्लॉय से या सीनियर से बात कर रहे हैं या टीचर से बात कर रहे हैं, या फिर आपका ये इनफॉर्मल भी हो सकता है, आप अपने फैमिली या फ्रेंड में किसी से बात कर रहे हैं तो। तो आपका जो टेलीफोनिक कन्वर्सेशन है ये भी ऑरल या स्पोकन कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल है। तीसरा अगर हम बात करें हमारे पास, तो जो हमारे इसमें हो सकता है वन टू मैनी का एग्जाम्पल होता है, जिसमें आपका जैसे क्लासरूम के अंदर हो गया कि एक पर्सन जिसके अंदर स्पीक कर रहा है और बाकी सब जो है वो लिसनर हैं, उसको लिसन कर रहे हैं। तो कई बार मीटिंग्स भी इस तरह की होती हैं जहाँ पर टीम लीडर जो है वो मीटिंग कंडक्ट करता है, जिसमें एक आपका जो है स्पीकर होता है और आपके बाकी जो है लिसनर्स होते हैं। तो ये अलग अलग एग्जाम्पल्स हैं। VERBAL COMMUNICATION में हमने बात करी ऑरल या स्पोकन कम्युनिकेशन की, जहां पर हम बोलकर आपके जो है एक दूसरे से बातचीत करते हैं। दूसरा इसका एग्जाम्पल अगर हम लें तो दूसरा एग्जाम्पल होता है हमारा इसी में VERBAL COMMUNICATION में ही रिटर्न कम्युनिकेशन। तो रिटर्न कम्युनिकेशन में भी हम शब्दों का ही इस्तेमाल करते हैं, बट वो बोलकर नहीं करते, वो हम लिखकर करते हैं। इसमें हो सकता है कि हम किसी को कोई लेटर लिख रहे हैं किसी तरह का, और ये किसी तरह का कोई जो है आपके पास हम किसी भी तरीके से उसको लिख कर अगर किसी को भेज रहे हैं। दूसरा एग्जाम्पल हम एसएमएस के थ्रू भी आजकल करते हैं, वो भी आपका रिटर्न ही होता है। व्हाट्सएप वगैरह पे जो भी भेजते हैं हम, वो सब आपका रिटर्न कम्युनिकेशन होता है। ईमेल्स वगैरह या कंप्यूटर के थ्रू या किसी तरीके से हम लिखकर जो डेटा भेज रहे हैं वो भी इसका एग्जाम्पल हो सकता है। या न्यूज़पेपर वगैरह जो हम पढ़ते हैं या बुक्स वगैरह जो हम पढ़ते हैं, ये सब रिटर्न कम्युनिकेशन है। और ये किसी ना किसी हम इनमें भी वर्ड्स या शब्द ही लिखे हुए होते हैं जिनसे हम इंफॉर्मेशन जो है वो रिसीव करते हैं या शेयर करते हैं। तो ये आपके दो टाइप्स हो गए, रिटर्न और वर्बल कम्युनिकेशंस के।
इसके बाद अगर हम बात करें एडवांटेजेस की Verbal Communication के क्या होता है, तो सबसे पहला एडवांटेज है ये बहुत ज़्यादा ईजी है, सबसे आसान तरीका है बात करने का। ज़्यादातर लोग जो है वो Verbal Communication ही करते हैं, प्रेफर करते हैं। इसके अलावा जो है दूसरा एडवांटेज है कि ये बहुत ज़्यादा फास्ट होता है, क्विक होता है, रेस्पॉन्स बहुत जल्दी मिलता है, जिससे आप बात कर रहे हैं वो बहुत जल्दी आपकी बात को समझ जाता है, साथ के साथ आपको वो रेस्पॉन्स भी कर सकता है। तो ये आपके जो है दो एडवांटेजेस हैं इसके आपके Verbal Communication के। अगर हम बात करें डिसएडवांटेजेस की, तो डिसएडवांटेजेस के अंदर हमारे पास सबसे पहला डिफरेंस ये है कि आपके जो सेंडर और रिसीवर है उनका अगर कल्चरल डिफरेंस है तो वो ठीक से कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे। अगर उनकी उनकी जो लैंग्वेज है वो डिफरेंट है तो भी वो एक दूसरे की बात को नहीं समझ पाएंगे। कई बार ऐसा होता है कि लैंग्वेज सेम होती है बट आपका जो है कल्चर अलग अलग होता है, तो वो उसमें जो जो वर्ड्स हैं वो थोड़े थोड़े से बदल जाते हैं। मतलब हिंदी में ही अगर आप अलग अलग जगह पर जाएं जहाँ पर हिंदी बोली जाती है तो अलग अलग जगह पर हो सकता है एक ही सेम चीज़ के लिए हम दो अलग अलग शब्दों का प्रयोग करें तो एक पर्सन जो है दूसरे पर्सन की बात हो सकता है ना समझ पाए। तीसरा इसमें एग्जाम्पल हो सकता है इनएबिलिटी टू अंडरस्टैंड। तो कई बार ये होता है कि हम जो है उस उन वर्ड्स को जानते ही नहीं, समझते ही नहीं, तो हम उस जो सामने वाला बात कर रहा है उसको समझ ही नहीं पाएंगे। इसके अलावा है colloquial phrases used by other individual. तो कई बार ऐसा होता है कि कुछ पर्सन्स जो है वो लैंग्वेज के बहुत पुराने या कुछ इस तरह के वर्ड्स यूज करते हैं जो कंफ्यूजिंग वर्ड्स हैं, तो वो अगर हम इस तरह की वर्ड्स भी यूज करेंगे तो भी जो है आपके जो है Communication में दिक्कत आ सकती है। इसमें एक पॉइंट और बनता है एसेंट का। एसेंट अगर आपका डिफरेंट है तो भी कई बार समझने में दिक्कत रहती है। जैसे हिंदी ही अगर हम बात करें तो आपका हरियाणवी जो बोली जाती है वो भी कई तरह काफ़ी तरह से हिंदी ही की ही तरह की लैंग्वेज है, या और दूसरी लैंग्वेजेज हैं जो एक ही लैंग्वेज से ड्राइव हुई हुई हैं, बट कई लोगों को हिंदी समझ में आती है, बट अगर वो हरियाणवी वाला उनसे पर्सन उनसे बात करेगा तो वो हो सकता है उसको ना समझ पाए, क्योंकि वो हरियाणवी एसेंट में हिंदी बोलेगा तो कोई वर्ड हो सकता है वो मिस कर दे या बहुत फास्ट बोलते हों। तो ऐसी दूसरी लैंग्वेजेस में भी जो है दिक्कत आ सकती है जहाँ पर एसेंट का फर्क आ जाता है, यानी अलग अलग लोकेशन पे एसेंट सेम है, सॉरी लैंग्वेज सेम है बट एसेंट अलग अलग है, तो बात समझने में दिक्कत हो सकती है। तो ये डिसएडवांटेजेस हैं जहाँ पर Verbal Communication कई बार जो है वो पूरी तरह से कामयाब नहीं होता, हल्का सा फेल हो जाता है। इसके बाद अगर हम बात करें एक Public Speaking की, Public Speaking का मतलब होता है जब आप आ, किसी से पब्लिकली बात कर रहे हैं, अपनी बात रखना चाह रहे हैं, तो वहां पर हमारे पास कई बार दिक्कत होती है, कुछ लोग नर्वस हो जाते हैं, अपनी बात नहीं रख पाते हैं, पब्लिकली अपनी बात नहीं कह पाते हैं। तो उसको जो है उसको ओवरकम करने के लिए हमारे पास 3 P's का फॉर्मूला है बेसिकली। इसमें सबसे पहली चीज़ है प्रिपेयर। जब भी आप Public Speaking करना चाहते हैं तो आप अपने टॉपिक को प्रिपेयर कीजिए, अपने जो है लिसनर्स का मालूम कीजिए कि वो क्या किस तरीके से वो आपके जो है क्या उनको सुनना है, क्या उनको प्रिपेयर करना है, उसके लिए आप प्रिपेयर प्रिपेयर कीजिए।
और समझिए कि वो क्या कहना चाहते हैं। उसके बाद आप प्लान कीजिए और लिखिए कि आपको क्या बोलना है, उसके पॉइंट्स बना लीजिए। नेक्स्ट है आपके पास प्रैक्टिस। प्रैक्टिस कीजिए आप जितना हो सकता है बोल के देखिए। आपके फ्रेंड, पहले आप अकेले बोलिए, फिर मिरर के सामने आप खड़े होकर बोल सकते हैं। फिर उसके अलावा आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स का यूज़ की हेल्प ले सकते हैं, उनको बोल के दिखा सकते हैं कि आप इस तरीके से बात करना चाहते हैं, इस टॉपिक पर बात करेंगे, और उनसे आप फीडबैक ले सकते हैं। और इसमें ध्यान रखना है कि आप क्लियर क्लियर बोलें, आपकी जो वॉइस है वो क्लियर होनी चाहिए, एक एक वर्ड जो है वो आपका आपका जो है वो ऑडिबल होना चाहिए आपका। ऐसा नहीं है कि आप मन मन में बोलें, वो कई बार लोगों को आदत होती है तो वो सामने वाले लोग नहीं बोल पाते हैं। हो सके तो आप अगर अपना जो एसेंट है उसको रिमूव करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि सब लोगों का सेम एसेंट नहीं होता है। तो उसको थोड़ा सा लाउडली बोलिए और राइट स्पीड यूज़ कीजिए। इसमें कहा है कि बहुत फास्ट नहीं बोलना है, बहुत स्लो नहीं बोलना है। अगर आप बहुत जल्दी जल्दी बोलेंगे तो हो सकता है कि आपकी बात सामने वाला ना समझ पाए, और बहुत धीरे धीरे भी अगर आप बात करेंगे तो सामने वाला बोर हो जाएगा आपकी बात से। तो आपको एक जो है इंटरमीडिएट स्पीड मेंटेन रखनी है। इसमें नेक्स्ट जो लास्ट होता है हमारे पास परफॉर्म का ऑप्शन होता है कि उसके जब आपने प्रिपेयर कर लिया, प्रैक्टिस कर ली और फिर आपको परफॉर्म करना है। तो परफॉर्म करने के लिए कह रहा है कि अगर आप नर्वस फील कर रहे हैं तो आप एक एक डीप ब्रेथ से स्टार्ट कीजिए, एक लंबी सांस लीजिए और उसके बाद आप अपना जो है वो पहला सेंटेंस जो है बोलिए। जैसे ही आप पहला सेंटेंस बोलेंगे आपका जो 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 नर्वसनेस है वो अपने आप रिमूव होती चली जाती है, क्योंकि आपने ऑलरेडी बहुत अच्छे से प्रिपेयर किया हुआ है। तो जो आपने टॉपिक प्रिपेयर किया है जैसे उसके बारे में सोचिए और बोलना शुरू कर दीजिए। जैसे जैसे आप बोलते जाएंगे आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ता चला जाएगा और आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप जो है नर्वस भी थे। तो इस तरीके से हम Public Speaking का यूज करने, Public Speaking के लिए हम इन थ्री पीस फॉर्मूले का यूज कर सकते हैं। Thank you very much for watching this video. अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिए, चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप अपडेट जो है लेते रहना चाहते हैं तो फेसबुक पर भी हमें जो है फॉलो कर सकते हैं। ये फेसबुक का पेज है, नीचे लिंक दिया हुआ है। And thank you very much.